अस्सलामुअलैकुम। आज हम बना रहे हैं Shimla mirch Aloo ki Sabji, बिल्कुल सिंपल और इजी तरीके से। मैंने Shimla mirch आलू कट कर लिए हैं टुकड़ों में और इसको मैंने एक बर्तन में पानी गर्म करने के लिए रखा है। पहले मैं इसे बॉईल करूँगी। बॉईल करने का रीज़न ये है, एक दो खौल आना चाहिए, ज़्यादा नहीं। इससे जो हरांद है ना Shimla mirch की, वो निकल जाती है, आलू भी जल्दी हमारे गल जाते हैं। मैंने इसको बस एक दो खौल ली है, खौल लेकर मैंने इसको निकाल लूँगी। बस ज़्यादा नहीं पकाना, सिर्फ एक दो खौल लेना है। इसको निकालने के बाद अलग बर्तन में हमने इसको रख लिया। अब हम इसके निकालने के बाद हम इसके तड़के की तैयारी करेंगे। देखिए, पहले मैं सब निकाल लेती हूँ अपना। निकल गया। मैंने कढ़ाई में सरसों का तेल डाला है, आप जो खाते हैं वो डालिए और जितना आपको सही लगता है तेल उतना डालिए। मेरा थोड़ा सा ज़्यादा ही रहता है तेल। और इसमें आधा चम्मच मैंने ज़ीरा डाला है, एक बड़ी प्याज बारीक कट करी है मैंने, वो डालूँगी मैं। बड़ी बड़ी नहीं डालना है, थोड़ी छोटी डालना है, बड़ी बड़ी नज़र आती है। और इसके साथ मैंने दो तीन हरी मिर्च कट कर ली हैं, वो भी साथ में डाल दूँगी। और इसको थोड़ा सा हल्का सा नरम होने दूँगी। नरम होने के बाद इसमें एक चम्मच मैं लहसुन अदरक का पेस्ट भी डाल दूँगी इसी टाइम पर, वो भी साथ में भुन जाएगा। इससे बड़ी अच्छी खुशबू आती है और बहुत टेस्टी सब्ज़ी बनती है। देखिए, इसी में साथ में ये भुन रहा है। अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी दो टमाटर मैंने काटे थे, वो ऐड कर दिए मैंने। इसको थोड़ा सा मैं चलाऊँगी और चलाने के बाद इसमें फिर मैं डाल दूँगी नमक, ताकि अच्छे से जल्दी से ये गल जाएँ टमाटर। मैंने हस्बे ज़रूरत जितनी सब्ज़ी है उसके हिसाब से डाला, आप अपने हिसाब से नमक डालिएगा। नमक डालने के बाद इसको थोड़ा मिलाएंगे, फिर उसके बाद हम और मसाले भी इसमें ऐड कर देंगे। फिर हम डालेंगे आधा चम्मच छोटा वाला हल्दी और एक छोटा चम्मच मिर्च और एक चम्मच धनिया पाउडर। इस तरह से हम तीनों मसाले डालेंगे। मसाले थोड़े ही थोड़े डालना है, ज़्यादा नहीं डालना है। हल्दी, नमक, मिर्च, बस इतना ही मसाले हैं और ज़्यादा नहीं है। और मैंने इसमें एक मैगी का पाउच डाला है, मैगी मसाले का। आप डालना चाहें तो डाल दें, नहीं तो कोई बात नहीं है। मेरे पास था तो मैंने डाल दिया, नहीं होता है तो नहीं डालती हूँ। ये नहीं कि मैंने डाला है तो आप भी डालेंगे। मैं पहले ही बता देती हूँ कि ये ज़रूरी नहीं है जो चीज़ मैं डाल रही हूँ वो आप भी डालें। सब्ज़ी ऐसे भी बहुत टेस्टी बनेगी। और इसको मैं पाँच मिनट के लिए कवर कर दिया और देखा मैंने खोल के पाँच मिनट के बाद तो मेरा मसाला भुन चला है, टमाटर भी गल गए हैं। इसको मैं मैश कर लूँगी और मैश करने के बाद में फिर मैं आपको दिखाती हूँ।
देखिए कितने अच्छे से मसाला भुन गया है मेरा, तेल छोड़ दिया है मसाले ने। अब इस टाइम पर मैं अपनी Shimla mirch और आलू जो हैं इसमें डाल दूँगी। इसमें कोई पानी नहीं डालना है, कुछ नहीं डालना है। ये बॉयल हुए हुए हैं हल्के से, तो ये नरम हो गए हैं, पक तो गए हैं, बस थोड़ा सा और पकेंगे तो ये अच्छे सब्ज़ी बन के रेडी हो जाएगी। पाँच से दस मिनट में रेडी हो जाएगी। हल्की आंच पे मैं इसको दस मिनट के लिए छोड़ दूँगी बिल्कुल सिंपल, और फिर उसके बाद मैं खोल के देखूँगी तो ये रेडी मिलेगी मुझे। देखिए मैंने इसको चला दिया है और इसको मैं कवर कर दूँगी और दस मिनट के बाद ये रेडी हो जाएगी। देखो रेडी हो गई, मैंने डिश आउट कर लिया है और इस तरह से बनकर रेडी हुई है। इसको आप चपाती से, पराठे से, दाल चावल से, किसी के साथ भी आप खा सकते हैं और ये बहुत टेस्टी सब्ज़ी बनती है। आप बनाइए, खाइए, मुझे बताइए और कमेंट्स करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। अल्लाह हाफिज़। दुआओं में याद रखिए, अपना ध्यान रखिए। अल्लाह हाफिज़।